मॉर्निंग एवरीबॉडी, मैं सभी का स्वागत करता हूँ physics gyaan mukesh nayak चैनल पे। बहुत सारे बच्चे गलती करते हैं कुछ चीज़ों में, उसका ध्यान रखना बहुत ही जरूरी है। ऐसी कौन सी चीज़ है बच्चों की जो बच्चे गलती करने के चांसेस होते हैं? देखो, during the e scrutiny application candidate should do if the error is found, अगर एरर फाउंड होता है तो सबमिटेड जो एप्लीकेशन है the detail of error shall be intimated to candidate by reverting back application for rectification by candidate through the candidate login. Login करते हुए बच्चों आप लोग अपना जो स्क्रूटनी या स्क्रूटनी करके जो गलती हो गलती बता देते हैं, वो गलती आपको लॉगिन आईडी डालते हुए यहाँ पे उसको क्लियर करना है। सबसे मेन बच्चों मैं दोबारा गुजारिश कर रहा हूँ, आपकी लॉगिन आईडी एंड पासवर्ड किसी को शेयर मत करना। ये मेरा दोस्त है, भाई है, कोई नहीं। आप अपना लॉगिन आईडी और पासवर्ड आपके नोटबुक में, घर के डायरी में, आपके मम्मी पापा जो भी लोग होंगे उनको सभी को बता के ये लॉगिन आईडी यहाँ पे आप लोग यहाँ पे अच्छी तरह से रखना है। क्योंकि क्या होता है बच्चों, लॉगिन आईडी पासवर्ड एक बार भूल गए तो बहुत बड़ी गलती होने के चांसेस है। तो मैं ऐसे सभी बच्चों को गुजारिश कर रहा हूं, लॉगिन आईडी एंड पासवर्ड ना भूलिए, संभाल के रखिए, किसी के साथ शेयर मत करिए। क्योंकि बच्चों जब भी इस स्क्रूटनी में एप्लीकेशन जब चला जाता है कोई भी, अ, स्टूडेंट का, वहां पे जो भी गलती होगा, जो एरर होगा, वो आपको मेल या मैसेज कर सकते हैं आपके फोन पे। तो बच्चों आपका फोन नंबर ऑथेंटिक होना चाहिए, जो चालू है वही होना चाहिए, और आपकी मेल आईडी भी जो चालू है वही देना है। इन चीजों पे ध्यान रखना है, क्योंकि ई स्क्रूटनी आपको चांस दे रही है कि आपने ये गलती की, ये करेक्ट कर लो, लेकिन बच्चों अगर आपने करेक्ट नहीं की तो आपका भुगतना पड़ेगा। तो बच्चों ये चीज इंपॉर्टेंस रखना है, लॉगिन आईडी, पासवर्ड, आपका फोन नंबर जो चालू है वही देना है, मेल आईडी जो चालू है वही, ये चार चीजों को बहुत तरीके से ध्यान रखना है। देखो, candidate shall edit, edit the relevant application form, resubmit the application for e-scrutiny through his login. This step is mandatory of the candidate. Candidate should upload the, uh, request document to submit a claim of any correction. अगर कोई corrections हो तो आपके पास बच्चों जो भी यहाँ पे डॉक्यूमेंट हो वो डॉक्यूमेंट प्रूफ के साथ आपको सबमिट करना पड़ते हैं। जो भी उन्होंने बताया कि नहीं ये आपका गलत है, गलत है, तो डॉक्यूमेंट होना चाहिए। देखो, during the e scrutiny mode candidate shall the produce the relevant valid document to submit. मतलब आपके पास क्लेम करना है तो जो डॉक्यूमेंट है वो वैलिड होना बहुत ही जरूरी है। नहीं तो मैंने डाल दिया S C S T category, लेकिन वो डॉक्यूमेंट आपके पास प्रूफ नहीं, कास्ट वैलिडिटी का सर्टिफिकेट नहीं, नहीं रहा तो कास्ट वैलिडिटी कम से कम रिसिप्ट नंबर वैलिड होना बहुत जरूरी है। ठीक है, देखो, in the case of non submission of relevant document the candidate shall lose such claim made. मतलब बच्चों मैंने डाल दिया कि मैं एससी कैटेगरी या एसटी कैटेगरी, ओबीसी है ना, एसबीसी, जो भी मैंने जो कैटेगरी डाली थी वो कैटेगरी सबसे मेन ऑथेंटिक होना चाहिए। उसके लिए क्या है बच्चों, कास्ट सर्टिफिकेट, कास्ट वैलिडिटी होना चाहिए, नहीं तो आप वो क्लेम से लूज हो सकते हो, आपका क्लेम उस चीज पे नहीं रहेगा और आपका फॉर्म यहाँ पे ओपन में चला जाएगा। वो क्लेम को आपको विदाउट मतलब कंसीडर नहीं किया जाएगा। I will repeat बच्चों, जो भी आप लोग सबमिट कर रहे हो उसका प्रूफ, मतलब मैं हूं कैटेगरी में, सही बात है, लेकिन आपके पास कोई प्रूफ ना हो तो आपको उसको कंसीडर नहीं किया जाएगा, आपका क्लेम आप ओपन में कंसीडर किए जाओगे। आप लोग अगर बच्चों इस चीज को ध्यान में रखते हुए मैं दोबारा कोशिश कर रहा हूं, सभी बच्चों को रिक्वेस्ट, रिक्वेस्ट कर रहा हूं, अगर आपने कोई चीज को क्लेम किया तो उस क्लेम का ऑथेंटिक प्रूफ होना बहुत ही जरूरी है। मतलब उस चीज का आपके पास प्रूफ मतलब डॉक्यूमेंट्री बच्चों, मुंह से बोलने से या आपने कोई चीज पे क्लिक करने से नहीं होगा, क्लिक करना ये कोई ऑप्शंस नहीं है आपको उसका, क्योंकि बच्चों इस स्क्रूटनी का काम क्या है बच्चों, ये सेंटर जो स्क्रूटनी के सेंटर मैंने दिए हैं, इस स्क्रूटनी जो नंबर दिया गया है उस स्क्रूटनी तो आपका डॉक्यूमेंट जब जाएगा वहां पे वो देखेंगे सही में ये ऑथेंटिक बात है या गलत है। ऑथेंटिक बात मतलब क्या बच्चों, वो देखेंगे सही में इन्होंने जो प्रूफ दिया है ये प्रूफ सही या गलत है। ओनली क्लिक तो किया है लेकिन डॉक्यूमेंट अपलोड ही नहीं किया वहां पे, तो कोई फायदा होने वाला नहीं है बच्चों। ये आपको 9 से 15, मतलब आज की 10 तारीख है, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 6 दिन आपके, मतलब 7 दिन देते, एक दिन चला गया, 6 दिन आपके हाथ में है। सभी चीजें बहुत कंसंट्रेशन से भरे। मैंने गलती से बात बता दी थी, जहां पे आपको फोटो अपलोड करना वहां साइन होना चाहिए, तो साइन नहीं रही तो चलती है। उस फोटो पे कोई साइन देने की जरूरत नहीं है, साइन अपलोड करने की जरूरत नहीं है बच्चों। ऑप्शन फॉर्म फिलहाल में स्टार्टअप नहीं हुआ चुका है। ऑप्शन फॉर्म आने के बाद दोबारा हम लोग आपको लाइव आते हुए कुछ चीज़ों को ज्ञान देने की कोशिश करेंगे। मैं डॉक्टर उल्लास शिवरकर सर को इनवाइट करने की दोबारा कोशिश करूंगा। आप लोगों को सभी चीज़ें हम लोग प्रोवाइड करने की बहुत रात दिन कोशिश कर रहे हैं। तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा शेयर करना, लाइक करना, न्यू है तो इस वीडियो को सब्सक्राइब भी करना बच्चों। और साथ में आपके किसी के भाई बहन, काका, लड़का लड़की, जो भी अड़ोसी पड़ोसी, जो भी क्लास टेंथ, इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ में पढ़ रहे हैं, मैं सभी को बहुत हार्टली रिक्वेस्ट कर रहा हूँ। एक बच्चे ने अगर 5 बच्चे के पास इस चैनल को पहुंचा दिया तो 1 लाख तक एक चैनल पहुंच सकता है। लेकिन बच्चों ये आपको हम लोग इतनी हेल्प कर रहे हैं तो आपका काम है सर को हेल्प करना। अगर सही में हम लोग सब कुछ चीज़ें ऑथेंटिक देते रहते, देखो बच्चों मैं है ना जो चीज़ मुझे समझ में नहीं आती ना, मैं तुरंत कॉल लगा के, लाइव में कॉल लगा के मैं आपको आंसर दे रहा हूँ, लाइव में कॉलिंग कर रहा हूँ। जो लोग ये है engineering कॉलेज pharmacy वाले को कॉल करके आपको बता रहा हूँ। उसके अलावा मैं एक्सपर्ट लोगों को भी इनवाइट कर रहा हूँ। क्यों इतनी मेहनत कर रहा हूँ, इसका रीज़न ही है बच्चों कि मैं चाहता हूँ कि महाराष्ट्र के बच्चे को सभी सही वे से गाइडलाइंस मिले। ये मेरा सबसे मेन उद्देश्य है। प्रोविजनल मेरिट लिस्ट लगेगी बच्चों 18/12/2020 will be the display. मतलब आपको 3 दिन के बाद वो ग्रीवेंसेस करते हैं बच्चे, क्योंकि मेरा ये हुआ वो हुआ जो भी ग्रीवेंसेस, तो ग्रीवेंसेस होने के बाद आपको अपनी प्रोविजनल मेरिट लिस्ट डिस्प्ले होने चाहिए। ये जो भी यहाँ पे आप लोगों को वेबसाइट पे जो ऑथेंटिक वेबसाइट दी वाली है उस पे ही। तो बच्चों ये सभी चीज़ें आप लोगों को बहुत बारीकी से समझनी है। I will repeat, आपको लॉगिन आईडी पासवर्ड किसी को देना नहीं है, शेयर करना नहीं है, संभाल के रखना है आपके डायरी पे, घर की डायरी पे, मम्मी पापा के, बस इसके अलावा किसी के पास नहीं होना चाहिए। अगर भूल जाते हो तो उनको कॉल करके पूछ सकते हो, ठीक है। दूसरी बात, आपका जो फोन नंबर है वो जो चालू फोन नंबर है, जो उस पर कॉल आते हैं, मेल आते हैं, मैसेज आते हैं, जो भी चीज़ आनी चाहिए वो आना चाहिए। मेल भी आना चाहिए, जो आपका मेल आईडी दिया गया है वो मेल आईडी भी बहुत इंपॉर्टेंट, क्योंकि बच्चों इस पे पासवर्ड आता है, आपको मैसेज ओटीपी आता है, सब कुछ चीज़ें जो इस स्क्रूटनी से कुछ आपको अगर एरर है तो एरर भी आपको रिमूव करने के लिए फ़ोन नंबर, मेल आईडी बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो इस चीज़ों के ना भूलिए। बहुत सारे बच्चे ये भूल जाते हैं, गलती करते हैं, इस गलती को ना करें, क्योंकि अभी मुझे पता है कल 9 तारीख थी, बहुत ज़्यादा बच्चे ने कल registration, online application registration नहीं हो चुका है। लेकिन आज आप लोगों को आज से बिल्कुल काम को लगना है। मैं तो बोलता 15 की कोई लोग वेट नहीं करेंगे, आज से ही 2-3 दिन में कर लो, ज़्यादा से ज़्यादा 14 तारीख तक तो आपका पूरे लोगों का काम होना चाहिए। क्योंकि बच्चों इस स्क्रूटनी ये जो है आपकी कोई चीज़ रहे तो आपको पता लगती है, मैसेज आता है, मेल आता है, आप लोग उसको मतलब जो भी एरर है उसको एरर को रिमूव कर सकते हो। तो बच्चों ये सभी बच्चों को इस वीडियो को शेयर करना है और ऐसी जो गलती है इस गलती को आप लोगों को यहाँ पे रिमूव करने की कोशिश करनी है। हम लोग हमेशा आपके साथ में यहाँ पे हेल्प करने के लिए तैयार है, ठीक है। तो यहाँ पे ये no error found submitted application, ये मैंने आपको अभी अभी बताया, ये चीज़ को ध्यान देना है। Online application registration तो मैंने बता दिया आपको, ठीक है। ये ऑलरेडी ये चीज़ें हमारे डॉक्टर उल्लास शिवरकर सर ने बताई थी, लेकिन ये वीडियो बहुत लंबा चौड़ा हुआ था, इसलिए मैंने उस पे ही वीडियो बनाया है, क्योंकि मैंने देखा है बहुत सारे बच्चे गलती करते हैं।
तो यहाँ पे verification confirmation application form shall be available in the candidate login receipt cum acknowledgement, ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी। बस मुझे इतना ही बोलना है, मैं ज़्यादा इस पे बात नहीं करना चाहता हूँ, लेकिन सभी बच्चों को I will repeat repeat कर रहा हूँ, लॉगिन आईडी पासवर्ड ना शेयर करें। नंबर दो चीज़, फ़ोन नंबर आपका बराबर होना चाहिए। नंबर तीन चीज़, आपकी मेल आईडी जिस पे मेल आ सके ऐसा नंबर मेल आईडी देना है। चलो thank you and best luck for your future.